तो आज की इस वीडियोस में हम बात करने वाले हैं, अगर आप बर्ड प्रेस के थुरू आपने कोई वैबसाइड बनाई है और ऐसे में बर्ड प्रेस में आपको अपडेट मांग रहा है जानी कि आपके जो लेटिस्ट बर्जन आपने अभी तक इनिस्टॉल नहीं कर रखा हैं बर्ड प्रेस को ओपन करेंगे और अपडेट पर सिंप्क करेंगे तो चलिए मैं यहां पर क्लिक कर देता हूं बड्ड प्रेस अपडेट का यहां पर आप्शन ओपन हो चुका है educating operation हो ने से जैसे कि 643 मेरा यहां पर कारेंट वर्जन है इससी के साथ में कब अपडेट किया है वो भी आपको देखने को मिल जाएगा चलिए मैं यहां पर क्लिक पर सिंप्ली क्लिक कर देता हूं और डेट वगर आपको यहां पर देखने को मिली रही है ठीक है तो यह अपडेट वर्डप्रेस मेरा यहां पर हो रहा है और जो भी फाइल्स होंगी व वो भी अच्छा होना चाहिए तो इससे पहले अपने चैनल को सब्सक्राइब कर देज़ेगा और आपने अभी तक वीडियो को लाइक कर देज़ेगा इसे ही में इस्वार चैक कर सकते हैं और इसमें पहले निफिक्स और बन था आरहा है वो आपको यहां पर देखने कोई मिलना है पहले कौन सा था और अब कौन सा है ठीक है इसी के साथ में आप कौन कौन से इसमें बदलाव हुय है क्या-क्या लेकर यह नया बर्चन ऐन्हों ने को पढ़ सकते हैं तो चलिए वो भी हम जानेंगे इससे पहले हम क्या गरेंगे यहां पर थोड़ा सा नीचे की तरफ नीचे से उपर की तरफ इस्क्रॉल कर लेंगे ठीक है और आप यहां पर दे सकते हैं जो भी अपडेट बगरा हुए होगे वो आपको यहां पर देखने को मिली ही जाएंगे इसी के साथ में आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा जैसे ही आपका जो बड़ प्रेस है अपडेट हो जाएगा तब ठीक है इसी है इसी के साथ मेरे laptop की यहां पर दे सकते हैं तो चलिए हम डेक्सबूर्ट पर जाएंगे अपने किट्स की और यहां से हम अपनी वैपसाइड की जनकी रैंकिंग चेक कर सकते हैं कि आखिर कितने व्यू जा रहा है जनकी कितनी बार किलिक हो रहा है सब कुछ ठीक है तो कि हैं और यहां से डियक्टिवेट कर सकते हैं तो चलिए मैं इहां पर मैंनेज्वर्ट करता हूं किलिक करने के बाद में हमारे सामने आगया है एक्टिव या ड्री तो मैं इसे एक्टिव कर लेता हूं क्योंकि ये SEO है तो इसका मतलब SEO के लिए वह खाफी अच्छा रहेगा यह ठीक है उसके बाद में आप यहां पर मैं यहां से simply back कर देता हूं और फिर से हम इस पर simply click करते हैं तो यह आ रहा है थिम्स से related है अगर आप थिम्स में कुछ भी update करना चाहा है तो आप management पर simply click करेंगे अब आप कौन सा थिम्स से आप पर लगाना चाहाते हैं जैसे कि मैं तो वही यही लगाना चाहूंगा और उसके बाद में अगर कुछ बदलाब करना चाहाते हैं तो इस पर आप simply click करेंगे ठीक है और continue फिर simply click कर देंगे इसी के साथ में आपके सामने फिर कुछ इस तरीके से आप पर options आजाएंगे जैसे कि आप इसमें क्या-क्या बदलाब करना चाहाते हैं वह सारी चीजों को आप यहां से customize कर सकते हैं जैसे कि color अपर बिलाग कर देता हूं तो फिर Knicks यहां पर देसकते हैं तो यहां पर जो भी आपकी लिंक वगएरा हूँंगी वह कुछ इस तरीकी से आपको देखनेंकों मिलेंगे ठीक है इसी हिसाब से आप यहां बगलर भी सारे चीजों को कस्टुमाइज कर सकते हैं अपने हिसाब से ठीक है तो इसके अंदर सारे चीज़ें कर सकते हैं जैसे कि अपने इसमें कोई भी अफडेट आता है तो उसे हम किस तरीके से इनिश्टॉल कर सकते हैं अगर आपके मुझे में कोई भी सवाल है या कोई भी कनफीजन है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्षिन में दे सकते हैं मिलते हैं एस वीडियोस में